दोस्तो आज की कहानी है अकबर बीरवल की सब बह जाए गए सब बह जाएंगे एक बार बातसा अकबर अपने साथ बीरवल को सिकार पर ले गए उनके साथ सेन्या की एक तुकडी और कुछ सेवक भी थे सिकार करके कुछ एक दिनों में अकबर लोटने लगे तब ही रास्ते पर एक गाव को देखकर बातसा के मन में उसके बारे में जानने की इच्छा जागी उन्होंने तुरंद अपने साथ आए बीरवल से पूचा कि क्या तुम इस गाव के बारे में कुछ जानते हो मुझे इस जगा के बारे में जानना है बीरवल ने जवाब दिया सेहनसा मुझे भी इस गाव के बारे में कुछ नहीं पता है अपने राज्जे के इस गाव की तरफ मैं भी पहली बार ही आया हूँ आप यहां के बारे में जानना चाते हैं तो मैं किसी से पूछ कर बताता हूँ तबी वीरवल की नजर एक आदमी पर पड़ी उन्होंने उसे अपने पांस बुला कर पूछा भाही क्या तुम इसी गाउ के रहने वाले हो अगर हां तो इस गाउ के बारे में मुझे सब कुछ बता दो यहां सब बढ़िया तो चल रहा है ना वो आदमी वीरवल के सवालों का जवाब दे ही रहा था कि उसकी नजर बात्सा पर पड़ गई उसने उन्हें पैचान लिया फिर बोला कि सहाब आप लोगों के राज में यहां कुछ खराब कैसे हो सकता है यहां सब कुछ बढ़िया है तब बात्सा ने उससे पूछा तुम्हारा नाम क्या है उस व्यक्ति ने जवाब में कहा मेरा नाम गंगा है बात्सा फिर बोले पिता का नाम ज़वाब मिला जमूना इतना सुनकर बातसा ने पूछा कि फिर तो जरूर तुम्हारी मा का नाम सरस्वत्ती होगा उसने कहा नहीं हुजूर मेरी मा का नाम नर्बदा है इन सभी बातों को सुनकर वेवल को हसी आ गई और उन्होंने मजा के अंदाज में कहा बातसा अब यहां से आगे बढ़ना सही नहीं है यहां सारी नदिया है आपके पास नाव भी नहीं है तो आगे मत जाएए आगे बढ़ने के लिए नाव का होना जरूरी है नहीं तो डूबने का डर बना रहेगा और यहां जादा देर रुके तो सब कुछ बह जाएगा भीरवल की ये बात सुनकर बातसक को भी जोर से हसी आ गई वो व्यक्ति भी भीरवल का मजाग सुनकर मुस्कराते हुए वहां से चला गया कहानी से सीख हर कदम हर दम व्यक्ति को गंबी रहने की जरूरत नहीं होती हसी मजाग करना भी जरूरी है दोस्तो गोड मेसिज ट्यूबर को लाइक करे सब्क्राब करे और दोस्तो शेयर करना मत भूलना है वनाइस डेग खुश रहो दोस्तो ओके दोस्तो बाए